Hello guys, welcome to Let's Learn It's Easy for learning English through Hindi and Urdu and friends if you are new to this channel या फिर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें and friends आज के lesson में we are going to learn another structure which is like this के हिंदी सेंटेंस के अंत में यदि के लिए तरसता है के लिए तरसती है या के लिए तडपता है या के लिए तडपती है या के लिए छटपटाता है या के लिए लालाइथ होता है लालाइथ है इस तरह का हो तो sentence का English structure जो है वो इस तरह से होगा subject plus pine या pines plus four plus object pine का मतलब होता है तरसना, तडपना, छटपटाना, ठीक है, या फिर subject plus fine या pines, plus four, plus gerund, जिसको verb plus ing कहते हैं, अगर sentence में main verb का भी use हो तो, plus object, ठीक है, तो आइए देखते हैं कुछ example, वह रोटी के लिए तरसता है, बच्चा दूद के लिए तरसता है, बच्चा दूद पीने के लिए तरसता है या वह पूत्र के लिए तरसती है, वह नौकरी के लिए तरसते हैं, और आब हम इस structure के help से इसे translate करने की कुशिस करते हैं, वह रोटी के लिए तरसता है, he pines for bread, क्योंकि he singular subject है, बच्चा दूद के लिए तरसता है, the child pines for milk, यहाँ पे child भी singular है, इसलिए pines यूज़ होगा, वह पूत्र के लिए तरपती है, she pines for her fun, ठीक है, और next है कि वह नौकरी के लिए तरसते हैं, वह यहाँ पे plural subject है, तो pine होगा, they pines for a job, ठीक है, वह बच्चा के लिए तरसती है, she pines for a child, बच्चा मा के लिए तरसता है, the child pines for mother, ठीक है, बच्चा दूद पीने के लिए तरस रहता है, the child pines for drinking milk, यहाँ पे देखे, main verb का use था, वह अपने परिवार से मिलने के लिए छट पटाता है, he pines for meeting with his family, राधा किशन से मिलने के लिए तरपती है, राधा pines for meeting with kishan, रिशब IPL देखने के लिए ललाईत रहता है, रिशब pines for watching IPL, and that's the end of this lesson, hope you enjoyed it, if yes, please like, share, comment and don't forget to subscribe the channel, और अगर आपने इससे पहले के structure lessons को miss किया है, आपने नहीं देखा है, तो इस वीडियो के description में उन सब का link आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं, तो मिलते हैं friends next video के साथ, till then you guys take care and keep learning and keep smiling.